सुशान्त से राजपूत की मौत ने बॉलिवुड को एक तगड़ा छटका दिया है और इस घटना से बॉलिवुड के कई सेलिब्रिटीज शौक में हैं लोगों को विश्वास नहीं हो रहा कि सुशान्त सूसाइड कर सकते हैं सुब अपने अपने तरीके से इस घटना पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं। उनके लिए विश्वास करपाना मुश्किल है कि सुशान्त अबस दुनिया में नहीं रहें। हाल ही में एक ऐसे ही Bollywood celebrity ने अपनी और सुशान्त के बीच हुई बादचीत का स्क्रीन शॉट शेयर करके सब को चौका कर रख दिया है Bollywood director अर्जुन कपूर ने एक screenshot शेयर किया जिसमें उनके और सुशान्त के बीच हुई बादचीत दिखाई दे रही है screenshot को शेयर करते हुए अर्जुन कपूर ने एक emotional message भी लिखा है आपको बताते हैं कि अर्जुन कपूर ने क्या लिखा है और इस screenshot में सुशान्त और अर्जुन के बीच क्या बादचीत हुई थी अर्जुन ने जिस screenshot डाला है उसमें उन्होंने सुशान्त की एक post पर reply किया था सुशान्त की post उनकी film के दानात के release के बाद की है जब लोग इस film के release को लेकर खुश थे लेकिन इस वक्त सुशान्त अपनी माँ को याद कर रहे थे अपनी माँ को याद करते हुए सुशान्त ने लिखा था कि एक पल ऐसा नहीं जाता जिसमें मुझे तुम्हारी याद ना आए इस दिन कई साल पहले मैंने तुम्हें खो दिया था वो कहते हैं कि तुम उपर जाकर स्तितारा बन गई हो सुशान्त की इस post पर reply करते हुए अरजुन कपूर ने लिखा था a big hug to you यारे तुम्हें एक प्यारी सी छपपी जिसके reply में सुशान्त ने लिखा love you भाई मैं जानता हूँ कि तुम सब समझते हो इसके reply में अरजुन कपूर ने लिखा था कि केदानात के लिए बधाई सोन चे रहे का बंतिजार नहीं होता जल्द ही मिलते हैं साथ ही सुशान्त की मा को लेकर उन्होंने कहा था कि वो तुम्हें देख रही हैं और जहां पर भी हैं वो तुम पर गर्व महसूस कर रही होंगी reply में सुशान्त ने कहा भाई तुम से सच में मिलने की सोच रहा हूँ मुझे बताना कब मिल सकते हैं अरजुन कपूर और सुशान्त सहर राजपूत के बीच हुए ये बाचीत लगबग 18 महीने पुरानी है जो फिल्म केदारनाथ रिलीज हुई थी इस स्क्रीन शॉट को शेर करते हुए अरजुन कपूर ने एक पोस्ट भी लिखा है उन्होंने लिखा कि 18 महीने पहले मैंने उन्हें आखरी बार मैसेज किया था उस वक्त जब उन्होंने केदारनाथ फिल्म के रिलीज होने के हफते बाद अपनी मा के लिए पोस्ट डाला था मुझे लगता है कि जो फिल्म को लोग सेलिबरीट कर रहे थे तब उन्हें अपनी मा की याद आ रही थी मैं उन्हें ठीक से नहीं जानता लेकिन हम कई भाई यश्राज फिल्म इवेंट और स्क्रीनिंग में मिलते रहें मैं यह नहीं कह सकता कि उन्होंने इतना बड़ा कदम क्यों उठाया मैं यह समझता हूँ लेकिन इतना जरूर कह सकता हूँ कि मा को खोने का उन्हें जो दर्द था वो में महसूस कर सकता हूँ उमेद है कि मेरे दोस्त अब तुम बहतर और खुशाल जगह होगे मैं उमीद और प्रातना करता हूँ कि जब ये सरकस शान्त हो जाएगा तब हम एक सोसाइटी के तौर पर ये महसूस करेंगी कि तुमने जो चुना वो किसी एक पलिया किसी एक बात से प्रेदित नहीं था बरकि बहुत सारी बातों का चरम बिल्दो था मेरे प्यारे भाई सुशान्त उमीद है कि तुम अब जहां होंगे शान्ती से होंगे अजुन गपूर भी सुशान्त की मौत से काफिर डिस्टरब नज़र आ रहे हैं शायद इसलिए ही उन्होंने 18 महिने पहले हुई सुशान्त से ये बाक्षीत का स्क्रीन शॉट शेयर करते हुए ये भावनात्मक पोस्ट लिखा है